आप सब आज देखेंगे लॉंग डिविजिन मेथड डिविजिन रिलेटेट वीडियो में मैंने आपके साथ शेयर किया किस तरह से रिपीटेट से बहुत आराम से आप बचेगों कॉंसेट क्लियर कर सकते हैं और इसके अलावा जो वोकेबलेरी होते हैं डिविजिन की वह ब जो लॉंग डिविजिन में था होता है उसको कैसे शिखा सकते हैं सिर्क गार्दियषयं मतलब होता है चाहन पर एक יהлон कमपलीट हो रहा है वत जब विड़ेग होता है ना तो डिजिंट को यहां पर मल्टिबल स्टेप्समें डिविज्चे वीगना पुड़ाना पडता है य लॉंग डिविजिन में अकसर हम देखते हैं बच्चें बिस्टेट कर जाते हैं या भूल जाते हैं तो तो टीच लॉंग डिविजिन में अधर देर इस निमोनिक that is called DMSB as you can see here DMSB D stands for dad M stands for mother S stands for sister and B stands for brother here so D dad dad's job is to divide first step second step mom's job is to multiply M M multiply third step है to subtract sister's job is to subtract तो आसानी से याद रखने के लिए यह terms use करे गए है dad mom sister then final step है brother brother's job is to bring down the number if any तो इस तरह से एक step of division complete होता है then they have to after bringing down the number they have to continue from the step one again until they get the reminder तो यह procedure हम आज देखेंगे किसी एक नंबर का example लेकर and let's do long division here so let's divide 63 by 5 using the mnemonic जो अभी हमने देखा so how do we write 63 dividend अंदर होता है diviser बाहर होता है right step one that cat का job क्या है to divide अब हम क्या divide करेंगे first we will divide 6 by 5 6 by 5 और आपको 6 को जो 5 table है उसमे answer में search करना होता है और number लिखना होता है either 6 आ रहा है या नहीं या फिर होई less number that is 1 5 1 5 right to one time then step 2 mom yeah but his mom job is to multiply what you multiply 5 into 1 5 into 1 you have 5 then sister sister's job third step sister's job is to subtract to I'm subtract करेंगे 6 minus 5 minus you will get 1 over here now next step brother का यहां पर we will bring down the number if any फेले देखेंगे number है हां है तो we will bring it down here 13 यह होगे four steps में mnemonic use करते वे d m s b हमने complete किया but remainder आप तेको it is still greater than 5 so 13 can be divided by 5 right so we will repeat it again so 12 इसको करेंगे from step 1 यहां पर now we will divide 13 by 5 so 5 2s are 10 होता है तो 10 हम लिखेंगे 13 divided by 5 okay then mom's job is to multiply we will multiply 5 to 10 5 2s are 10 5 into 2 10 now sister's job is to subtract 13 minus 10 minus you will get 3 over here now brother's job is to check के नम्बर कोई रमाइन है can you bring it down no there is no number here so three will be your remainder इस इस निमोनिक को यूज करते हैं d m s b निमोनिक को यूज करते वे step after step कौन सा आता है long division में यह आराम से आप बचों को याद दिला सकते हैं और correct procedure भी समझा सकते हैं कि कौन सा मतलब पहले क्या करना है दो इस अप्रक्टिंग दें बिंगिंग दान दो नमबर दें चेकिंग इफ दे रिमेंडर इस लेस्टन देवाइजर कंटिनु करना है नहीं करना है या फिर दाट विल देर आप सिखा रहे हैं तो इस तरह को कोई short paper लीजिए और in four steps को इस तरह से लिख लीजिए एंड गिव देम हैंडी और आज देम तो प्रैक्टिस से बच्चे परफेक्ट होंगे देन जब उनको याद रहेगा step by step तो देफिनेटली problem correct solve करेंगे इस तरह से डिविजन जो है ना पहले रिपिटेट से प्रैक्शन के साथ सिखाना होता है देन जो short divisions होते हैं वह सिखाना होता है वह कैबलेरी बहुत important होती है देविजिन की देन लॉंग डिविजिन में देन रिमेंडर जीरो जब आता है जब रिमेंडर जीरो नहीं आता है क्या करना होता है तो बहुत सारी चीजिया होती है डिविजिन के रिलेटेड तो सारी वीडियो का लिंक मैंने description box में दिया है आप ज़रूर चेक करें विट ma जय को बोड़ेक है उसे जो चालनल पह जो जारू सब्सक्राइब करें इसका screen shot जरूर लेले schle जिए अपन पारें धने से खंप्रम स्लुन लगे ड्दम्स पिक अप्स प्यांग ग्यांड विए नव बाल इस लिएु अड़कर पिर विए, जाल अब्यांग तो अर नर निवा लतेस्ट वीड देस्ट टिए्ट.